नमस्कार, हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूँ मैं आपके अपने चैनल पे। Welcome to our channel. आज हम डिस्कस करेंगे SAIL, Steel Authority of India Limited. As a disclosure, ये शेयर मेरे पोर्टफोलियो में भी है। ये एक सरकारी कंपनी है जहाँ हमारी सरकार पैंसठ परसेंट स्टेक होल्ड करती है इस कंपनी में। ये एक स्लो मूविंग स्टॉक है और इस शेयर ने काफी लोगों को थका दिया है, दैट्स फॉर श्योर। तो क्या करना चाहिए, शेयर में बने रहे या फिर अब निकल जाए? तो गाइस पूरा वीडियो देखें एंड तक बिना स्किप किए, काफी इंफॉर्मेटिव वीडियो रहने वाला है आप सबके लिए, जिससे आप एक सही डिसीजन ले पाओगे कि ये शेयर में हम बने रहे या फिर स्ट्रिक्टली निकल जाए। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो, फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, जहां हम सिर्फ क्वालिटी स्टॉक आपके सामने लाने की कोशिश करते हैं। तो गाइस सब्सक्राइब जरूर करें जिससे आपको क्वालिटी स्टॉक्स मिलते रहे ऑन रेगुलर बेसिस पे। तो बिना किसी देरी के बढ़ते हैं आगे। कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है? SAIL हमारे भारत की लार्जेस्ट स्टील प्रोड्यूस करने वाली कंपनी है and metal sector globally depend रहता है एंड मेनली चाइना पे डिपेंड रहता है। इस वजह से इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहा है और जैसे ही चाइना से डिमांड बढ़ती है तो ये सारे शेयर अच्छी रैली दिखाते हुए नजर आ सकता है आपको। एंड एक अपडेट दे देता हूँ, कंपनी ने dividend डिक्लेयर किया है एक रुपए का और इसकी एक्स डेट रहेगी 19 सितंबर 2024 की। ये डेट मैं कमेंट भी कर दूंगा आपके लिए। एंड 19 सितंबर तक आपके पोर्टफोलियो में ये शेयर होगा तो आपको dividend आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा एक से डेढ़ महीने में। इवन आज भेल का dividend क्रेडिट हो गया है, अगर आपकी होल्डिंग है भेल में तो आपको क्रेडिट हो गए होंगे, चेक कर लेना आप। तो बात है कंपनी के डेटा पे। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं SAIL ने अब तक कितना रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। एक साल का रिटर्न देखते हैं तो शेयर ने करीबन 36% के आसपास का रिटर्न दिया है और जब हम पांच साल का रिटर्न देखते हैं तो शेयर ने करीबन दो सौ पिचासी परसेंट का रिटर्न दिया है। और इन केस जहां मैं ऑल टाइम रिटर्न देखता हूं तो शेयर ने करीबन इक्कीस सौ चार परसेंट का रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। मींस अगर जब कंपनी लिस्ट हुई थी तब किसी ने दस हजार इसमें इन्वेस्ट किया होता तो आज उस दस हजार की वैल्यू होती दो लाख बीस हजार चार सौ, two lakh twenty thousand four hundred के आसपास। इसे कहते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का पावर एंड पेशेंस का पावर। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ गाइस प्लीज इन्वेस्ट करो, एटलीस्ट आप अपने इनकम का दस परसेंट भी इन्वेस्ट जरूर करें। अब आते हैं सेकंड पार्ट पे, कंपनी के फंडामेंटल्स कितने स्ट्रांग है एंड एक्सपर्ट्स क्या रेटिंग दे रहे हैं वो हम देख लेते हैं। तैंतालीस परसेंट बाय की रेटिंग दे रहे हैं, चौबीस परसेंट होल्ड की रेटिंग दे रहे हैं एंड तैंतीस परसेंट सेल की रेटिंग दे रहे हैं। मार्केट कैप करीबन पंचावन हजार करोड़ के आसपास है, पी रेशियो 18.71 है, इंडस्ट्री पी 24.67 है। Means as per industry P share काफी सस्ते प्राइस पर ट्रेड कर रहा है। बुक वैल्यू 138 है, विच मीन्स इसके बुक वैल्यू से भी छह रुपए सस्ता मिल रहा है आपको। एंड इसके सामने 10 की फेस वैल्यू पे ये शेयर, मीन्स ये शेयर कहीं ना कहीं वैल्यूएशन वाइज काफी कंफर्ट दे रहा है, that's for sure. But yes, slow moving stock है ये, इसलिए SAIL के इन्वेस्टर्स हार मान जाते हैं। और हाँ गाइस, अगर आप यहाँ तक आ गए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। एंड SAIL ने लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 3000 करोड़ का प्रॉफिट किया है and other domestic institution, foreign institution ने अपना स्टेक कम किया है, बट म्यूचुअल फंड ने अपना स्टेक डबल कर दिया है SAIL में। ये एक पॉजिटिव अप्रोच आप मान सकते हो। और अब हम चार्ट देख लेते हैं, थोड़ा टेक्निकल वाइज देख लेते हैं जिससे हम लेवल्स देख सकें। शेयर अभी ट्रेड कर रहा है 132 के आसपास, 52 वीक हाई है इसका 175 एंड 52 वीक लो है इसका 81 के आसपास।
अगर इस लेवल से 132 से रिजेक्शन आता है तो ये शेयर आपको 124, 116 और 110 के लेवल्स दिखा सकता है। बट 120 के नीचे जाना थोड़ा मुश्किल लगता है, बट ये स्टॉक मार्केट है, कुछ भी हो सकता है। ये नोट करना हमारे लेवल्स कभी भी ये लेवल्स में मिलता है तो ये शेयर के बारे में जरूर सोच सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए, और आपका नजरिया होना चाहिए एटलीस्ट पांच साल का। और अगर कोई एंट्री लेने का सोच रहा है तो 120, 125 का लेवल्स एक सही अपॉर्चुनिटी देगा आपको बाय करने के लिए, एवरेज करने के लिए। और जब हम टारगेट की बात करते हैं तो हमारे दो शॉर्ट टारगेट रहेंगे 140 और 150, और जैसे ही 160 के लेवल को सस्टेन करेगा तो ये शेयर आपको 180, 200 के लेवल्स दिखा सकता है। मींस इस लेवल से 50% के आसपास का अपसाइड दिखता है आने वाले टाइम में। बट मैं वेट कर रहा हूँ 280 के लेवल्स के लिए। नो डाउट थोड़ा वक्त लग सकता है 280 के लेवल्स पे आने के लिए। जैसे ही 280 के लेवल्स पे आएगा फिर ये शेयर हमारे हाथ में नहीं आएगा, मार्क माय वर्ड्स। तो जैसे टारगेट अचीव होते हैं हम इसे फिर से रिव्यू करेंगे आगे के टारगेट्स के लिए। आप नोट करना हमारे टारगेट आपको 10 से 11 महीने में अचीव होते जरूर नजर आएंगे। उससे पहले भी टारगेट अचीव हो सकता है, बट सेफर साइड के लिए आप 10 से 11 महीने का टाइम फ्रेम लेके चल सकते हो। और अगर किसी को SAIL अपने पोर्टफोलियो में नहीं रखना है तो इस लेवल पे बेचने का मत सोचना। 150 के लेवल्स आपको कभी भी दिख सकता है, नोट करना मेरी बात। And last part brokerage house का टारगेट दे रहे हैं वो हम देख लेते हैं। कोटक इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज ने सेल की रेटिंग दी है पैंसठ के टारगेट के लिए। अगर पैंसठ के लेवल पे दिखता है तो हम और उठाएंगे ये शेयर को। एट लास्ट कंक्लूजन क्या है, क्या करना चाहिए हमें ये शेयर में? बिल्कुल बने रह सकते हो शेयर में, नई खरीदारी करने का भी सोच सकते हो जो हमने लेवल्स बताए उसके हिसाब से। कभी कोई भी गिरावट मिलती है तो जरूर सोच सकते हो शेयर के बारे में 200 के टारगेट के लिए। एंड हर गिरावट पर आप एसआईपी कर सकते हो, एक्यूमुलेट कर सकते हो। तो ये शेयर आप अपने वॉच लिस्ट में जरूर ऐड करें। अगर आपके पोर्टफोलियो में है और ऊपर के भाव पे बाय किया हुआ है तो बिल्कुल बने रहे। एंड मार्केट को वर्क देना गाइस, पेशेंस रखना, तब भी आपको एक अच्छा रिटर्न मिल सकता है। तो अपने पैसे ऐसी जगह निवेश करें जहां आपका पैसा, आपका कैपिटल सेफ रहे, एक नॉमिनल रिटर्न मिले आपको। अगर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप निफ्टी बीस, I T बीस के बारे में सोच सकते हो। इवन आप हर गिरावट पर एसआईपी भी कर सकते हो इन दोनों में। एंड हाँ दोस्तों, अगर आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हो तो प्लीज अपने एडवाइजर से जरूर सलाह लें एंड सबसे ज्यादा आप खुद रिसर्च करें। I hope आपको ये वीडियो एंड हमारी मेहनत पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अब हम दूसरे वीडियो में, जुड़े हमारे साथ। Thank you so much for watching this video. अपना ख्याल रखना। जय हिंद।